मुख्यमंत्री jai ram thakur ने केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा आज वर्ष 2022 से 2023 के लिए प्रस्तुत बजट को देश की अर्थव्यवस्था देने, किसानों, समाज के कमजोर वर्गों और विकास को नई गति देने की दिशा में एक कारगर दस्तावेज बताया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि यह बजट आधारभूत संरचना को सुदृढ़ करेगा। यह बजट पूरे देश के साथ साथ सभी राज्यों को भी आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण दस्तावेज सिद्ध होगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि पूंजीगत व्यय बढ़ाने के लिए राज्यों के लिए अतिरिक्त केंद्रीय सहायता में चालू वित्तीय वर्ष के दौरान 5000 करोड़ रुपए की वृद्धि की गई है, जिससे प्रदेश सरकार को इसमें से चालू वित्तीय वर्ष में 600 करोड़ रुपए की स्वीकृति भारत सरकार द्वारा दी जा चुकी है। उन्होंने राज्यों को मिलने वाली इस सहायता को भारत सरकार द्वारा 2022 से 2023 के दौरान 10 गुना बढ़ाकर 1 लाख करोड़ रुपए किया है। उन्होंने कहा कि इस वृद्धि के फलस्वरूप himachal pradesh को भी लाभ होगा, क्योंकि आगामी वित्तीय वर्ष में केंद्रीय सहायता में काफी वृद्धि होगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि बजट में पहली बार पर्वतीय राज्यों के लिए पर्वतमाला योजना शुरू करने का प्रावधान किया गया है, जिससे दुर्गम इलाकों में कनेक्टिविटी के साथ पर्यटन की भी संभावनाएं बढ़ेंगी।
कह सकता हूँ केंद्र की ओर से जो रोप वे का विशेष तौर से जो जिक्र हुआ है, ये एक पर्यटन को भी बढ़ावा देने की दिशा में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, क्योंकि ये सिर्फ ग्रामीण क्षेत्रों की कनेक्टिविटी तक सीमित नहीं होगा। ये ग्रामीण क्षेत्रों की कनेक्टिविटी के लिए फोकस अब की बार जरूर किया है, लेकिन ये पर्यटन का भी एक बहुत बड़ा केंद्र बनेगा, उस दृष्टि से मैं मानता हूँ।
ठाकुर साहब,
हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है हिमाचल की दृष्टि से। जो फॉरेस्ट क्लियरेंसेस का इशू है, मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी को, केंद्र में जो पर्यावरण मंत्री है उनको भी, और उसके साथ साथ में हमारे लॉ मिनिस्टर हैं उनको भी इस बारे में एक नहीं अनेक बार बातचीत कर चुका हूं, लिख भी चुका हूं। पूरे देश भर में himachal pradesh एकमात्र राज्य ऐसा है जहां पर फॉरेस्ट की क्लियरेंस स्टेज टू के होने के बावजूद भी हमको सुप्रीम कोर्ट से अंतिम परमिशन लेनी पड़ती है, अप्रूवल लेनी पड़ती है। और कोविड के कारण लंबे समय से सुप्रीम कोर्ट के पीछे सब सीटिंग नहीं हो पाई, तो लगभग सवा साल तक हमारी कोई भी फॉरेस्ट क्लियरेंस नहीं हो पाई, जिसके कारण himachal pradesh में सैकड़ों करोड़, मोर देन 600 प्रोजेक्ट्स जो है वो जो फॉरेस्ट की क्लियरेंस के लिए फाइनल स्टेज पर सुप्रीम कोर्ट में लगे थे, वो उसकी हियरिंग नहीं हो पाई। सवा साल के बाद आखिरकार वो हियरिंग हुई और उसके लिए भी मैं विशेष तौर से जो हमारे सॉलिसिटर जनरल हैं उनका मैं धन्यवाद करना चाहूँगा। उन्होंने आग्रह किया, विशेष मेंशन किया और उसके कारण फिर उनकी क्लियरेंस हुई।
अभी जो इसमें केंद्र सरकार ने इस बात को, अभी भी मेरा प्रधानमंत्री जी से जब मिलना हुआ था मंडी की रैली से पहले, तो उस वक्त भी मैंने प्रधानमंत्री जी से इस बात को कहा था कि हमें बहुत बड़ी राहत होगी अगर ये फॉरेस्ट की क्लियरेंस बाकी राज्यों की तरह हमको भी स्टेट मतलब सेकंड स्टेज के बाद मिल जाए तो, और सुप्रीम कोर्ट में आना ना पड़े, इस बात के लिए मदद हमको हो। तो इसके लिए केंद्र सरकार ने फॉरेस्ट क्लियरेंस के लिए शीघ्र मिलने के उद्देश्य से विशेष सुविधा प्रदान करने की मान, माननीय वित्त मंत्री द्वारा बात की गई है और हम हमारी सरकार इसके लिए अपनी बात केंद्र सरकार के समक्ष प्रभावी रूप से जो रखी है।
मुख्यमंत्री ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से सटे ग्रामीण क्षेत्रों के लिए वाइब्रेंट विलेज नाम से एक नई योजना आरंभ करने का प्रस्ताव भी स्वागत योग्य है, क्योंकि इससे प्रदेश के सीमावर्ती क्षेत्रों का विकास सुनिश्चित होगा। k Channel के लिए शिमला से पुष्पेंद्र कुमार की रिपोर्ट।